नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल sigma youth engineers पे। मेरा नाम है विपिन यादव और आज का जो वीडियो है इसमें मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप शॉर्टकट फॉर्मूले के थ्रू सेवन होल की पीसीडी निकाल सकते हैं अगर आपको कॉर्ड लेंथ दी हुई है। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये जो है फ्लैंज के ऊपर सेवन होल्स ड्रिल किए हुए हैं। अगर हमें इसकी जो कॉर्ड लेंथ है, ये कॉर्ड लेंथ हमें पता है होल सेंटर से दूसरे होल सेंटर के बीच के डिस्टेंस, तो हम जो है इसका जो pitch circle diameter है जिस पर ये सभी होल्स किए गए हैं, इसका जो है पीसीडी हम निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे ये मैं आपको यहाँ पर ये फार्मूला आपको बताता हूँ। इसका जो फार्मूला है seven hole PCD equal to S upon zero point four three five, ठीक है। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये जो कॉर्ड लेंथ दी हुई है ये 174 दी हुई है। तो अब जो है हम फार्मूले में ये वैल्यू पुट कर देंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। ये देखिए एस, एस की वैल्यू जो है 174 दी हुई है और अब जो है हम यहाँ पर फार्मूले में ये वैल्यू पुट कर देंगे, ठीक है। 174 डिवाइडेड बाई 0.435 इक्वल टू 400। तो यहाँ पर देख लीजिए ये जो है आपकी पीसीडी वैल्यू है। नहीं तो आप यहाँ पर, यहाँ पर मैं आपको चेक करा देता हूँ। देखिए ये जो pitch circle diameter है इसको हम ऑटोकैड में मेज़र करके देख लेंगे क्या diameter इसका है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये देखिए 400 diameter है और 174 इसकी जो है कॉर्ड लेंथ है। तो ये आपको जो है फार्मूले से इजीली आप इसको निकाल सकते हैं। तो I hope ये फार्मूला आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching video.